आज सुबह एक ऐसी खबर आई जिसे सुनकर पाकिस्तान में हड़बड़ी तो ज़रूर मची होगी। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बेचारे अंदर तक परेशान हो गए होंगे, अंदर तक जल भुन गए होंगे, लेकिन कुछ बोल नहीं पाए होंगे। कल ही उन्होंने एक ऐसा स्टेटमेंट भी दिया था इंडिया के मुतल्लिक, जो कि मैं आपको बताऊंगा। खबर यह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की से बात की। 35 मिनट तक ये बातचीत चली। उसमें क्या ऑफिशियल स्टेटमेंट में यह था कि आ, हमारे स्टूडेंट्स को इवैक्यूएट करवाने में हेल्प करने के लिए थैंक्स और हमारे स्टूडेंट्स को बाहर निकलवाने की बात हुई। उससे पहले प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से बात की। अगर दोनों लीडर्स से सेम डे बात हो रही है और 35 मिनट तक बात हो रही है तो काफ़ी कुछ क्लियर हो जाता है कि इंडिया मीडिएशन कर रहा है। और इंडिया मीडिएशन कर रहा है तो ये इंडिया का इंटरनेशनल क्लाउट ही है जो कि मीडिएशन करवा रहा है। प्राइम मिनिस्टर मोदी की पर्सनल प्रेस्टीज है, प्राइम मिनिस्टर मोदी की पर्सनल रेपो है जो कि मीडिएशन करा रहा है। पहले भी प्राइम मिनिस्टर मोदी के कहने पर युद्ध विराम हुआ था, कॉरिडोर दिया गया था बच्चों को बाहर निकलने के लिए, लोगों को बाहर निकलने के लिए। साथ में यूक्रेन के एम्बेसडर ने यह बोला था कि मोदी जी बहुत बड़े लीडर हैं और मोदी जी की पावर वर्ल्ड में मानी जाती है, इसलिए उनको मीडिएट करना चाहिए। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उनकी रिक्वेस्ट पे बात की है, इसमें कोई शक नहीं।
At the present moment, we are asking, pleading the support of India. India is the powerful global player. Modi ji is one of the most powerful and respected leaders of the world. You know that you have special, privileged, strategic partnership with Russia. I don't know how many world leaders Putin may listen to, but the status of Modi ji makes me hopeful that in case of his strong voice, Putin at least should think over.
दोनों के दोनों कंट्रीज़ के बीच में मीडिएशन जो हो रही है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी करते दिख रहे हैं। और आ, अभी कुछ युद्ध विराम की सिचुएशन भी है जो कि फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन की वजह से हुई है। इंटरनेशनल प्रेशर और इंटरनेशनल बातचीत, और इंडिया एक एक ऐसी पावर माना जाता है कि जो कि न्यूट्रल है। पाकिस्तान बहुत बार, कल ही उन्होंने बोला भी पाकिस्तान कि हम न्यूट्रल हैं, न्यूट्रल नहीं है। उन्होंने ये भी बोला इमरान खान ने कि हम हम किसी कैंप में नहीं हैं। ये क्लेम वही करता है जो किसी कैंप में होता है, जो कैंप में नहीं होता, इंडिया किसी कैंप में नहीं है, दोनों साइड उसको अपना मानती हैं, साफ दिख रहा है। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर मोदी इसमें घुसे भी हैं। खैर, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के इमरान खान, उन्होंने कल वेस्टर्न एनवॉयस को, यानी कि 22 कंट्रीज़ के जो एम्बेसडर्स हैं उधर, उनको एक बात बोली, एक रैली में बोली। उन्हें पता है इमरान खान को कि मैं जाने वाला हूँ, तो अपनी एक प्रेस्टीज बढ़ा लूँ, लोगों के सामने ये दिखा दूँ कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। तो उन्होंने एक रैली में ये बोला कि पाकिस्तान से रशियन एग्रेशन को कंडेम करने के लिए बोला जा रहा है। क्या उन्होंने, क्या उन डिप्लोमेट्स ने या उन कंट्रीज़ ने इंडिया को भी ऐसा ही बोला है?
यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर ने खत लिखा पाकिस्तान को कि आप रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें, उसके खिलाफ वोट दें। मैं ये यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था?
कि आजकल अमेरिका में एक गेम निकला है, गेम है praise India, make India happy. तो इंडिया अगर मिसाइल लेता है रूस से और सबको पनिशमेंट और सबको सज़ा मिलता है, इंडिया को तोहफा मिलता है। तो देखिए ये है वजह जो फाटैफ में हिंदुस्तान चाहता है कि पाकिस्तान पे प्रेशर हो। अमेरिका तो अब तो खैर नाराज़ हो गया है, अब तो अमेरिका बहुत नाराज़ हो गया है। और उन्होंने जब हमने वाकई उनको कहा, देखिए उनकी क्या, उन लोग समझते हैं कि जो हम वो पूछते हैं हम कर सकते हैं। मैं नहीं कहता कि उनका रिक्वेस्ट गलत है, मैं कहता हूं उनकी जुर्रत कैसी हुई वो हमें रिक्वेस्ट करने के लिए एक दिन पहले, दो दिन पहले कि मत जाओ। तुम लोग किस माने कि इसका मतलब है कि पुराने ज़माने में जब ये शरीफ और जरदारी थे तो ये मान जाते थे ऐसे रिक्वेस्ट पे। खैर आसिफ अली जरदारी ने कहा और मारो, ड्रोन करो, हमें कोई परवाह नहीं है, जितना तुम करवाना चाहते हो ड्रोन मारो। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि this is a totally politicised in body now, और सब लोग ये मानते हैं। अब देखिए कौन है बड़ा मनी लॉन्ड्रिंग, लंदन से बड़ी जगह है। जो चोर आप देखें लंदन में गया है, चार पांच घर लेके बैठा हुआ है। मैं आपको एक छोटा सा मिसाल देता हूं, अभी कैसा पता चला सबसे ज्यादा लंदन है, क्यों? ये जो ओलिगार्क्स हैं ना जी, ये जो रशियन ओलिगार्क्स जो पुतिन के दोस्त हैं और उसके इजाज़त के बगैर कोई कुछ चीज़ उधर बेच नहीं सकता, ख़रीद नहीं सकता, कीमत नहीं सेट होती, बोलती नहीं हो सकता जब तक पुतिन और उसके क्रेमलिन से आपको इजाज़त ना मिले। तो ये सब ओलिगार्क्स पकड़े गए हैं लंदन में। अब इन पे सैंक्शंस लग गए हैं। किसके सैंक्शंस? अमेरिका पे। तो चोर खुद तुम कहते हो ऑलिगार्क्स चोर हैं, फिर वो चोर के पैसे लंदन पहुंच जाते हैं, कुछ नहीं करते, मगर जब उनके खिलाफ आपको एक्शन होना पड़ता है इसलिए कि आपका फायदा है, you go उनके जाके आप पकड़ते हैं।
ठीक है। हम्म। तो एक हमें बिल्कुल मुनाफ्कत।